झारखंड वेदर, राज्य में 6 मई से चलेगी आंधी, इतनी रहेगी हवा की speed. Spread the love. Jharkhand weather, Ranchi. Jharkhand में 6 मई से आंधी चलेगी। आने वाले दिनों में बारिश भी होगी। इस बीच 5 मई तक लू चलती रहेगी। इसका असर कई जिलों में देखने को मिलेगा। इसे लेकर अलर्ट जारी किया गया है। ये जानकारी एयरपोर्ट स्थित रांची मौसम केंद्र ने 3 मई 2024 को दी। तापमान में बढ़ोतरी होगी। मौसम केंद्र के अनुसार राज्य में अगले 24 घंटे में अधिकतम तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं है। इसके बाद अगले दो से तीन दिनों में इसमें धीरे धीरे दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी हो सकती है। 6 मई को यहाँ बारिश। केंद्र के अनुसार 6 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। इसका प्रभाव देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज जिलों में पड़ने की संभावना है। इसी तरह 7 मई को राज्य के कुछ स्थानों पर गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इसी तरह 8 और 9 मई को कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। लू का यहाँ दिखेगा प्रभाव। राज्य में 4 मई को सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़, गोड्डा जिले में कहीं कहीं भू की स्थिति देखी जा सकती है। राज्य में 5 मई को सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा, देवघर, दुमका, गोड्डा, पाकुड़, साहिबगंज जिले में कहीं कहीं लू की स्थिति देखी जा सकती है। यहाँ आंधी वज्रपात संभव। केंद्र के अनुसार 6 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं गर्जन और तेज हवा का झोंका चलने के साथ वज्रपात होने की आशंका है। हवा की स्पीड 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा होने की संभावना है। इसका असर देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज जिलों में पड़ने की संभावना है। इसी तरह 7 मई को राज्य में कहीं कहीं गर्जन और तेज हवा के झोंके के साथ वज्रपात होने की आशंका है। हवा की स्पीड 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा होने की संभावना है। लू में इसका रखें ख्याल। दोपहर 11 बजे से 3 बजे के बीच धूप में बाहर जाने से बचें। पर्याप्त पानी पिए, जितनी बार संभव हो पिए, भले ही प्यास नहीं लगी हो। हल्के हल्के रंग के ढीले और छिद्रयुक्त सूती कपड़े पहने। धूप में बाहर जाते समय सुरक्षात्मक चश्मे, छाता, टोपी या चप्पल का प्रयोग करें। जब बाहर का तापमान अधिक हो तब बाहरी गतिविधियों से बचें। यात्रा करते समय अपने साथ पानी अवश्य रखें। शराब, चाय, कॉफी और कार्बोनेटेड शीतल पेय से बचें, जो शरीर को निर्जलित करते हैं। उच्च प्रोटीन वाले भोजन से बचें। वासी भोजन नहीं करें। यदि आप बाहर काम करते हैं तो टोपी या छाते का उपयोग करें। अपने सिर, गर्दन, चेहरे और अंगों पर एक कपड़े का भी उपयोग करें। पार्क किए गए वाहनों में बच्चों या पालतू जानवरों को नहीं छोड़ें। यदि आप बेहोश या बीमार महसूस करते हैं तो तुरंत डॉक्टर से मिलें। ओ आर एस, घर में बने पेय जैसे लस्सी, तोरानी, चावल का पानी, नींबू पानी, छाछ आदि का उपयोग करें जो शरीर को फिर से हाइड्रेट करने में मदद करता है।
जानवरों को छाया में रखें। उन्हें पीने के लिए भरपूर पानी दें। अपने घर को ठंडा रखें। पर्दे, शटर या मनशेड का उपयोग करें और रात में खिड़कियाँ खुली रखें। पंखे का प्रयोग करें। गीले कपड़े पहने और बार बार ठंडे पानी से खान करें। यहाँ सीधे पड़े खबरें। खबरें और भी हैं। इसे आप अपने न्यूज वेब पोर्टल दैनिक भारत दो चार डॉट कॉम पर सीधे भी जाकर पढ़ सकते हैं। नोटिफिकेशन को अलाउ कर खबरों से अपडेट रह सकते हैं। सुविधा के अनुसार अन्य खबरें पढ़ सकते हैं। आप अपने न्यूज वेब पोर्टल से फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स सहित अन्य सोशल मीडिया के साथ साथ सीधे गूगल हिंदी न्यूज पर भी जुड़ सकते हैं। यहाँ भी खबरें पढ़ सकते हैं। अपने सुझाव या खबरें हमें अप रेन्स मौसम विभाग की नई भविष्यवाणी, अगले 48 घंटे में 24 जिलों में दो दिन बारिश, आंधी तूफान, आईएमडी अलर्ट। अप रेन्स बढ़ते तापमान और हीट वेव के बीच मौसम विभाग से राहत भरी खबर आई है। यूपी में कल से मौसम बदलने की उम्मीद है। आईएमडी ने इन जिलों में बारिश, आंधी तूफान के लिए अलर्ट जारी किया है। अप रेन्स मौसम विभाग की नई भविष्यवाणी, अगले 48 घंटे में 24 जिलों में दो दिन बारिश, आंधी तूफान, आईएमडी अलर्ट। अप रेन्स बढ़ते तापमान और हीट वेव के बीच मौसम विभाग से राहत भरी खबर आई है। यूपी में कल से मौसम बदलने की उम्मीद है। आईएमडी ने इन जिलों में बारिश, आंधी तूफान के लिए अलर्ट जारी किया है। अप रेन्स उत्तर प्रदेश में तेज धूप और गर्मी के बाद फिर से मौसम करवट ले रहा है। पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से अगले 48 घंटे में पूर्वी यूपी के जिलों में बारिश, आंधी तूफान और कुछ स्थानों पर बिजली गिरने का अलर्ट जारी किया गया है। शनिवार से बादलों की आवाजाही शुरू हो जाएगी। इस दौरान हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। अप रेन्स मौसम विभाग के अनुसार पूर्वी यूपी के गोंडा, बहराइच, बलरामपुर, श्रावस्ती सहित 24 जिलों के लिए आईएमडी ने अलर्ट जारी किया है। अगले 48 घंटे यानी 7 और 8 मई को दो दिन आंधी तूफान के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस दौरान कुछ इलाकों में आकाशीय बिजली गिरने की संभावना है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के सक्रिय होने से गर्मी के सीजन में भी पहाड़ों पर बर्फ की चादर बिछी हुई है। इसके असर से दिल्ली समेत कई मैदानी इलाकों में तापमान कम चल रहा है। यानी मैदानी इलाकों में हीटवेव और सख्त गर्मी से कुछ राहत मिली हुई है। अब एक और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ रहा है, जिसके असर से बर्फबारी और बारिश का सिलसिला जारी रहने वाला है। मौसम विभाग ने पूर्वी यूपी के जिलों में अलर्ट जारी किया है। हवा का वेग अत्यधिक होने के कारण किसी भी तरह की हानि से बचने के लिए मौसम विभाग ने खराब मौसम के दौरान सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी है। अगले 48 घंटे के बीच अचानक मौसम में बड़े परिवर्तन होने की संभावना है, जिससे तापमान में एक से दो डिग्री की गिरावट भी आ सकती है। यूपी में अधिकतम तापमान को 42 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया। वाराणसी यूपी का सबसे गर्म शहर रहा। यहाँ पर पर 42 डिग्री तक पहुँच गया। शुक्रवार को तापमान यूपी के लगभग जिलों में 40 से अधिक रहा।
मौसम विभाग के अनुसार सात और आठ मई तक एक नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण यूपी के लगभग जिलों में आंधी तूफान के साथ बारिश होने की संभावना है। इन जिलों में आंधी तूफान बारिश का अलर्ट। बलिया, आजमगढ़, मऊ, देवरिया, कुशीनगर, गोरखपुर, महाराजगंज, बहराइच, बलरामपुर, श्रावस्ती, गोंडा, वाराणसी, चंदौली, जौनपुर, गाजीपुर, बस्ती, संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, अंबेडकर नगर, अमेठी, बाराबंकी, सुल्तानपुर, अयोध्या जिले शामिल है। वेदर अपडेट, यूपी वालों को जल्द मिलेगी गर्मी से राहत, इस दिन से होगी बारिश, जानिए आईएमडी की भविष्यवाणी। वेदर अपडेट, उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में कई दिनों से भीषण गर्मी का कहर जारी है। मौसम विभाग ने कई इलाकों में हीटवेव से लेकर गंभीर हीटवेव की चेतावनी जारी की है। हालाँकि मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वेदर अपडेट, उत्तर भारत के साथ साथ देश के विभिन्न हिस्सों में कई दिनों से भीषण गर्मी का कहर जारी है। मौसम विभाग ने कई इलाकों में हीटवेव से लेकर गंभीर हीटवेव की चेतावनी जारी की है। यूपी के कुछ इलाकों समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। देश में पड़ रही भीषण गर्मी और लू ने जीना मुहाल कर दिया है। इसी बीच मौसम विभाग ने खुशखबरी दी है। मौसम विभाग के मुताबिक मई के पहले हफ्ते में आसमान में बादल छाए रहेंगे। कुछ जगहों पर हल्की से तेज बूंदाबांदी भी हो सकती है। तीन मई तक आसमान में छाए रहेंगे हल्के बादल। आईएमडी के मुताबिक यूपी में भीषण गर्मी के बीच एक से तीन मई तक आसमान में हल्के बादल छाए रहेंगे। चार मई को ये बादल और घने हो जाएंगे और रात होते होते बारिश में बदल जाएंगे। वहीं पाँच और छह मई को भी दिल्ली का मौसम हल्का ठंडा बना रहेगा। न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। लू की चपेट में यूपी। पिछले 24 घंटे में मौसम की बात करें तो अभी पूरा यूपी भीषण गर्मी और लू की चपेट में है। हालात ऐसे हैं कि मंगलवार को कुशीनगर, गाजीपुर और वाराणसी में दिन का तापमान 43 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा दर्ज किया किया गया। सप्ताह के अंत में बदलेगा मौसम। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में उत्तरी हवा के प्रभाव से न्यूनतम व अधिकतम तापमान में दो माइनस तीन डिग्री सेल्सियस गिरावट की संभावना है। एक और कमजोर पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से 4 मई को पश्चिमी व उत्तरी राजस्थान में कहीं कहीं मेघगर्जन के साथ हल्की बारिश होने का पूर्वानुमान है। यानी सप्ताहांत में मौसम फिर बदलेगा। पश्चिम बंगाल, ओडिशा, झारखंड, आंध्र प्रदेश में गर्मी होगी कम, कई राज्यों को मिलेगी राहत। देश के पूर्वी राज्य और दक्षिणी प्रायद्वीप दक्षिण भारत के अंदरूनी हिस्से पिछले कुछ दिनों से अत्यधिक गर्मी की चपेट में हैं। पश्चिम बंगाल, ओडिशा और झारखंड के कुछ हिस्से भीषण गर्मी से प्रभावित हैं। पश्चिम बंगाल और झारखंड के अंदरूनी इलाकों में सैंतालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान है। वहीं आंध्र प्रदेश का रायलसीमा क्षेत्र भी पिछले कई दिनों से भीषण गर्मी झेल रहा है।
इस मौसम में चिलचिलाती गर्मी से बुरी तरह प्रभावित अधिकांश हिस्सों में अलग अलग स्तर की राहत मिलने की संभावना है। कई मौसम प्रणाली देंगी बारिश। अगले सप्ताह के दौरान देश के बड़े हिस्से में गर्मी को कम करने और सूखे के संकट को खत्म करने के लिए कई मौसम प्रणालियाँ एक साथ आएँगी। 6 मई को बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों पर एक चक्रवाती परिसंचरण बनने की संभावना है। ये फीचर लगभग चार माइनस पाँच दिनों तक पूर्वी राज्यों में घूमता रहेगा। ये परिसंचरण बंगाल की खाड़ी से नम हवाएँ खींचेगा। इसके अलावा ये सिस्टम भारत के गंगा के मैदानी इलाकों के साथ चिन्हित ट्रफ से भी जुड़ेगा। बंगाल की खाड़ी में प्रतिचक्रवात भी गर्म और नम हवाओं को बढ़ावा देगा। एक साथ काम करने वाली कई मौसम प्रणालियाँ देश के पूर्वी और मध्य भागों में बड़े पैमाने पर प्री मानसून तूफानी गतिविधियों को बढ़ावा देंगी। इन राज्यों में होगा असर। मानसून पूर्व प्रायद्वीपीय भारत ट्रफ, एक अर्धस्थायी विशेषता, दोबारा बन रही है। दक्षिण पश्चिम खाड़ी से दक्षिणी हवाओं की तेज धारा दक्षिणी राज्यों में बहुप्रतीक्षित तूफान गतिविधि शुरू करने का काम करेगी। दोलनशील ट्रफ रेखा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक के अधिकांश हिस्सों पर असर करेगी। महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों पर बहुत थोड़े समय के लिए मौसम का असर होगा। वहीं गुजरात राज्य में बहुत बड़े पैमाने पर बारिश का असर नहीं होगा और मौसम की मार से बच जाएगा। भयंकर बारिश के साथ ओलावृष्टि पश्चिम बंगाल, झारखंड और ओडिशा के कुछ हिस्सों में गंभीर मौसम गतिविधि बारिश की संभावना है। यह मौसम बिहार के पठार, छोटा नागपुर क्षेत्र, गंगीय पश्चिम बंगाल में तेज हवाओं के साथ तेज आंधी और बिजली गिरने के लिए जाता है। शून्य सात से नौ मई 2024 के बीच इन क्षेत्रों के कुछ हिस्सों में खराब मौसम की स्थिति होने की उम्मीद है। कुछ स्थानों पर हानिकारक ओलावृष्टि होने की संभावना है। मौसम प्रणाली का बचा हुआ असर छत्तीसगढ़ के दक्षिणी हिस्सों, पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ और मराठवाड़ा के कुछ इलाकों पर होगा। दक्षिण में तूफान की संभावना। दक्षिणी भागों में प्री मानसून तूफानों का व्यापक प्रसार होगा, जो एक साथ कई क्षेत्रों को कवर करेगा। इस तूफान से गर्मी से प्रभावित रायलसीमा, कर्नाटक, तेलंगाना और तमिलनाडु के क्षेत्रों में परेशान करने वाली स्थिति से राहत मिलेगी। दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी हिस्सों और तमिलनाडु की सीमा से लगे केरल के दूरदराज के हिस्सों में गंभीर तूफान की संभावना है। इस अवधि के दौरान देश के अधिकांश हिस्सों से लू की स्थिति कम होने की संभावना है। मई का दूसरा सप्ताह अधिकांश भागों के लिए आरामदायक रहेगा, खासकर पूर्वी राज्यों में जहां भीषण गर्मी पड़ रही है। दोबारा गर्मी की स्थिति बनने के लिए ताज़ा निर्माण की जरूरत होगी। इनके मई के दूसरे पखवाड़े तक फैलने की संभावना है। राजस्थान के इन सोलह जिलों में बारिश का अलर्ट, चलेगी धूल भरी आंधी और गिरेगा पारा। वेदर अपडेट टुडे। जयपुर सहित पूरे राजस्थान में मौसम में बदलाव का दौर अब भी जारी है।
शुक्रवार को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से जयपुर सहित अन्य जगहों पर धूल भरी आंधी चलने के साथ ही बूंदाबांदी हुई। इस बीच उमस से लोग परेशान रहे। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक शनिवार को भी 10 अधिक जिलों में ठंडी हवाएँ चलने से तापमान में हल्की गिरावट दर्ज होगी। वेदर अपडेट टुडे, जयपुर सहित पूरे राजस्थान में मौसम में बदलाव का दौर अब भी जारी है। शुक्रवार को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से जयपुर सहित अन्य जगहों पर धूल भरी आंधी चलने के साथ ही बूंदाबांदी हुई। इस बीच उमस से लोग परेशान रहे। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक शनिवार को भी 10 अधिक जिलों में ठंडी हवाएँ चलने से तापमान में हल्की गिरावट दर्ज होगी। मेघ गर्जना के साथ ही हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक शनिवार शाम से आगामी चार से पाँच दिन मौसम शुष्क रहेगा। तापमान में उतार चढ़ाव के आसार रहेंगे। मतदान केंद्रों पर बिगड़ी व्यवस्थाएँ। प्रदेश में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण की वोटिंग के दौरान मौसम के बदले असर से व्यवस्थाएँ बिगड़ गई। झालावाड़ में सुबह से ही मौसम बिगड़ा और कई जगह बारिश हुई। शाम तक बादल छाए रहे और हवा चली। झालरापाटन में बादलों की तेज गर्जना व बिजली की कड़कड़ाहट के साथ बारिश हुई। खानपुर विधानसभा क्षेत्र के बूथ साठ मतदान केंद्र कावद कला में तेज हवाओं से टेंट उखड़ गया। रिटलाई, भालता, सुनेल, रायपुर व मनोहरा थाना क्षेत्र में भी बारिश हुई। सीकर में भी कई जगहों पर हल्की बारिश हुई। प्रतापगढ़ में कई इलाकों में अंधड़ के साथ करीब पंद्रह मिनट तक बारिश हुई। बारिश के कारण विवाह समारोह समेत मतदान केंद्रों पर टेंट भी गिर गए। कई जगह टेंट उखड़ गए। कई मतदान केंद्रों पर विद्युत आपूर्ति भी गड़बड़ा गई। यहाँ के लिए अलर्ट। शनिवार को जोधपुर, बीकानेर, बारान, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, अलवर, बांसवाड़ा, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, कोटा, प्रतापगढ़, झालावाड़, जयपुर, दौसा, डूंगरपुर जिलों में हल्की बूंदाबांदी के साथ ही धूल भरी आंधी चलने के आसार हैं। प्रमुख जगहों का पारा। बीते 24 घंटे में सबसे अधिक पारा श्रीगंगानगर का इकतालीस दशमलव चार, जैसलमेर का इकतालीस, कोटा का इकतालीस दशमलव चार, चूरू का चालीस दशमलव चार, पाली का इकतालीस दशमलव चार, जयपुर का उनतालीस दशमलव छः, बीकानेर का चालीस दशमलव तीन, सीकर का अड़तीस दशमलव पाँच, उदयपुर का उनतालीस दशमलव पाँच, अजमेर का उनतालीस दशमलव आठ, अलवर का चालीस, भीलवाड़ा का चालीस दशमलव एक, बाड़मेर का इकतालीस दशमलव नौ, भीलवाड़ा का चालीस दशमलव एक, जोधपुर का चालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस पारा दर्ज किया गया। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय के बावजूद गर्मी का असर तेज। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक अप्रैल में अब तक सात से ज्यादा पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो चुके हैं। इस साल सूर्यदेव की तपिश अधिक हावी रहने से पारा अप्रैल के दूसरे सप्ताह में ही 35 डिग्री के पार पारा दर्ज किया गया। अगले सप्ताह राजधानी का पारा 43 डिग्री तक पहुंचने के आसार हैं। का मौसम अब में चार मई से करवट लेगा मौसम।